हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Praveen Kumar Jain, PM classes एक सौ पाँच यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए संस्कृत के छंद शास्त्र में से 40 मोस्ट MCQs को लेकर आया हूं। MCQs मतलब होता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियोज़ है दोस्तों, छंद शास्त्र में से यह वीडियो है। दोस्तों, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में अभी छंद में से प्रश्न बनते हैं, तो वैसे ही मैंने इम्पोर्टेंट प्रश्नों को इसमें कवर किया हुआ है। दोस्तों, हमारे आप इस वीडियो को देखें, देखने के साथ साथ हमारे इस PM CLASSES 105 चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको लाल रंग में सा और सब्सक्राइब लिखा आ रहा होगा, उसको प्रेस करें। उसके बाद बेल आइकन आएगा तो उसको भी ज़रूर दबाएं, जिससे आपके पास वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट आप ज़रूर बताएं। देखते हैं दोस्तों संस्कृत के छंद शास्त्र में से 40 मोस्ट MCQs को। छंदः वेद पुरुषस्य किम अस्ति? छंद वेद पुरुष का क्या है? तो छंदः पादौ तु वेदस्य, इस प्रकार कहा गया है। तो यह छंद जो है वह पाद की तरह, पैर की तरह है वेद पुरुष के। नेक्स्ट है दोस्तों, गणस्य किम रूपम? गणस्य किम रूपम? तो गणस्य त्रिवर्णः, त्रिवर्ण तीन वर्णों का एक गण होता है, तो यह गण का रूप है। जैसे जगण, तो जगण कितने वर्णों का होता है? तीन गण, तीन वर्णों का। तो सभी गण तीन वर्णों के होते हैं। छंद शास्त्रे रसः वाचकोस्ति, छंद शास्त्र में रस का वाचक है। तो छंद शास्त्र में यदि रस शब्द आ जाए तो रस शब्द से हमें छः लेना है, क्योंकि छह प्रकार के रस होते हैं। तो छह रस से हमें छह अंक लेना है। जैसे रसई रुद्रैश्छिन्ना यमन सबलागा शिखरणी, तो यहाँ रसई शब्द क्यों आया है? मतलब छह पर यति होती है। रुद्र शब्द क्यों आया है? तो सभी शब्दों के जो जो शब्द आते हैं, सूर्य, अश्व, रुद्र, रस, इस प्रकार जो शब्द आते हैं, ये सब शब्द किसी न किसी अंक के वाचक होते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर रस शब्द किसका, कितने अंक का वाचक है? तो छह अंक का वाचक यहाँ पर रस शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये यहाँ पर गण का स्वरूप बताया गया है। दीर्घ दीर्घ लघु, दीर्घ दीर्घ लघु, लघु दीर्घ लघु, दीर्घ दीर्घ। कस कस्य लक्षणमस्ति, या किसका लक्षण है? तो हम यहाँ पर देख सकते हैं, उपेंद्र वज्रा का देखें तो उपेंद्र वज्रा जतजास्ततोगु, जगण आगे होना चाहिए। जगण में होते हैं लघु गुरु लघु, इस प्रकार होते हैं, लघु गुरु लघु, इस प्रकार होते हैं। तो यहाँ पर लघु गुरु लघु नहीं है, तो उपेंद्र वज्रा छंद नहीं है। इंद्र वज्रा छंद में होते हैं स्याद इंद्र वज्रा यदि तौ जगह हुआ, तगण होता है इसमें आगे, तो तगण, तगण होता है दो गुरु और एक लघु का, गुरु गुरु लघु का, तो यहाँ पर गुरु गुरु लघु है। और इसके बाद देखेंगे तब भा भगण, सॉरी दोस्तों, तब यदि तौ स्यादिंद्र वज्रा यदि तौ जगौगा, तौ में द्विवचन का है तऊ, तो तऊ मतलब द्विवचन मतलब दो गण, तो तगण तगण दो बार होना चाहिए। तो यहाँ पर तगण एक बार है, फिर दूसरी बार भी तगण है। तीसरी बार देखें तो यदि तऊ जगऊ, जा मतलब जब जगण और गऊ और गह मतलब दो गुरु, तो यहाँ पर जगण आ गया, ये जभान जगण, ये जगण आ गया। यहाँ पर लघु गुरु लघु, ये जगण हो गया और दो गुरु अंत में है, तो ये इंद्र वज्रा छंद का लक्षण है। इस प्रकार हम लक्षणों को दे, देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, अकरुण अकरुणत्व मकारण विग्रह परधने परियोसिति चास्पृहा। अकुर अकरुणत्व मकारण विग्रह परधने परयोसति च स्पृहा। तो इसमें कौन सा लक्षण है? तो द्रुत विलंबित माह नभौ भरौ अकरुणत्व मकारण विग्रह, इसकी लय दोनों की एक सी है, तो यहाँ पर द्रुत विलंबित छंद है और द्रुत विलंबित छंद का लक्षण होता है द्रुत विलंबित माह नभौ भरौ, नगण भगण भगण और रगण, इस प्रकार होता है। तो यहाँ पर हम मिला सकते हैं, यहाँ पर आ का एक माना जाएगा, का का एक माना जाएगा, रू का एक माना जाएगा, तो नगण में होते हैं तीनों लघु, तो यहाँ पर ये तीनों लघु हैं। इस प्रकार हम इसका लक्षण बैठा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भिन्नम छंदः चिनोतु, भिन्न छंद को चुनिए। इंद्रवज्रा, उपजाति, उपेंद्र वज्रा। तो यहाँ पर भिन्न कौन सा है? वंशस्थ भिन्न है, क्योंकि इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा और उपजाति ये तीनों एक ही ग्रुप के हैं। इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा छंद मिलकर ही बनता है उपजाति छंद। और इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा छंद में सिर्फ दोस्तों लघु और गुरु का अंतर होता है। जिसमें आगे गुरु होता है वह कहलाता है इंद्रवज्रा, और जिसमें आगे लघु होता है वह कहलाता है उपेंद्र वज्रा, और बाकी सभी वर्ण समान होते हैं। उपजाति छंद दोनों का मिला जुला रूप है, लेकिन वंशस्थ छंद इन सभी से भिन्न है, इसलिए भिन्न छंद कौन सा है? वंशस्थ। प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता अत्र छंदा, तो यहाँ पर वंशस्थ छंद है। प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ, तो यहाँ पर वंशस्थ छंद है, इसकी लय भी वंशस्थ छंद जैसी है। नेक्स्ट है दोस्तों, संतः स्वयं परिहते विहिताभियोगः छंदः, यहाँ पर कौन सा छंद है? संतः स्वयं परिहिते विहिताभियोगा उक्ता वसंत तिलका तभ जा जगौगा। तो यहाँ पर कौन सा छंद है? बसंत तिलका। बसंत तिलका छंद इसमें लक्ष्य हो रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों, नगणस्य स्वरूपम किम? नगण का स्वरूप क्या है? तो हमने अभी बताया था, तीनों जिसमें लघु होते हैं वह नगण कहलाता है। यमाता राजभा नसल न स ल, तीनों लघु हैं, तो तीनों यहाँ पर लघु होते हैं, वह नगण कहलाता है। छंदशास्त्रस्य आचार्य किम नाम प्रथमम? छंदशास्त्र के आचार्य का प्रथम नाम क्या है जो प्रथम आचार्य हुए हैं? तो वह हैं आचार्य पिंगल। आचार्य पिंगल, आचार्य पिंगल छंदशास्त्र के प्रथम आचार्य हैं। नेक्स्ट दोस्तों, कस्मिन छंदे प्रत्येकम चरणम, प्रत्येकम चरणे पंचम वर्णो लघु स्यात्। तो पंचम वर्ण लघु होता है अनुष्टुप छंद के। कहा इसका लक्षण है श्लोक षष्ठम गुरुम गेयम सर्वत्र लघु पंचमम, सर्वत्र लघु पंचमम, तो पंचम वर्ण सभी जगह लघु होता है। द्विचतुष्पादयोर्ह्रस्वम सप्तमम दीर्घमन्ययोः, इस प्रकार इस अनुष्टुप छंद का लक्षण है। इसे हम श्लोक भी कहते हैं। अनुष्टुप छंद को ही श्लोक कहा जाता है। पर्यायवाची जो शब्द है वह श्लोक जो शब्द है वह पर्यायवाची है अनुष्टुप का। नेक्स्ट है दोस्तों, रुद्रई बोधो भवति। रुद्र से किस संख्या का बोध होता है? तो अभी हमने बताया था रस, रस से छह अंक का बोध होता है, तो रुद्र से होता है एकादश, ग्यारह संख्या का, ग्यारह संख्या का, संख्या का बोध रुद्र से होता है। रसई रुद्र छिन्न, रुद्र शब्द यहाँ पर आया हुआ है। नेक्स्ट छंदा पादौ स्तः, तो किसका है? वेद पुरुष का, तो वेद पुरुष यहाँ वेदस्य आ जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखितेषु मात्रिक छंदो वर्तते, इनमें मात्रिक छंद कौन सा है? तो आर्य छंद यहाँ पर मात्रिक है और सभी ये वार्णिक छंद हैं। आर्य छंद मात्रिक छंद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनुष्टुप वृत्तस्य प्रतिचरणम वर्णाः भवन्ति। अनुष्टुप वृत्त के प्रत्येक चरण में वर्ण होते हैं, तो यहाँ पर आठ वर्ण होते हैं। श्लोक षष्ठम गुरुम गेयम सर्वत्र लघु पंचमम, इस प्रकार इसका लक्षण है। नेक्स्ट है दोस्तों, मिश्रित छंदो वर्तते, मिश्रितम छंदो वर्तते, तो मिश्रित छंद यहाँ पर है उपजाति, क्योंकि यह उप इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा मिलकर के उपजाति छंद बनता है, तो ये मिश्रित छंद कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चत्वारो यगणः भवन्ति, चार यगण होते हैं, किस में होते हैं? तो भुजंग प्रयात छंद में चार यकार होते हैं। इसका लक्षण है भुजंग प्रयातम चतुर्भिर्यकारैः, भुजंग प्रयातम चतुर्भिर्यकारैः, तो जिसमें चार यकार या यगण होते हैं उसमें भुजंग प्रयात छंद होता है। नेक्स्ट है पंचदशाक्षरात्मक छंदोस्ति, पंद्रह अक्षर का कौन सा छंद होता है? तो मालिनी छंद पंद्रह अक्षर का है, मालिनी छंद इसमें पंद्रह अक्षर होते हैं। ननमययुतेयं मालिनी भोगिलोकै ननमययुतेयं मालिनी भोगिलोकई। नेक्स्ट है दोस्तों, मालिनी छंदसी क्रमेण गणाः सन्ति। मालिनी छंद में क्रम से गण होते हैं, तो हमने अभी बताया था नन मययुतेयम, नन मय इस शब्द में सभी गण आ गए। नन मतलब नगण नगण, मयय मा मतलब मगण, या मतलब यगण, फिर यगण, तो दो नगण एक मगण फिर दो यगण, तो जिसमें हो वह होता है मालिनी छंद। तो यहाँ पर दूसरा ये आंसर सही है, क्योंकि यहाँ पर नगण नगण मगण यगण यगण ए लिखा हुआ है, तो ये बिल्कुल राइट है मालिनी छंद का लक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एकात पत्रम जगतः प्रभुत्वम इति उदाहरणमस्ति। यह उदाहरण किसका है? एकात पत्रम जगतः, एकात पत्रम जगतः प्रभुत्वम भुजंग प्रयातम चतुर, सॉरी दोस्तों इसमें इंद्रवज्रा स्यादिंद्रवज्रा यदि तौ जगौगा एकात पत्रम जगतः प्रभुत्वम, इस प्रकार इसकी लय इंद्रवज्रा छंद से मिल रही है। तो यहाँ पर इंद्रवज्रा छंद है, और दोस्तों हम मिला भी सकते हैं। इंद्रवज्रा छंद का लक्षण है जिसमें यदि तौ जगौगा, दो तगण जगण और दो गुरु, तो इसमें देख सकते हैं हम ए का दो माना जाएगा, का का दो गुरु माना जाएगा और ता का लघु माना जाएगा, तो इसमें तगण हो गया, इसमें भी तगण है। इसके बाद दोस्तों आगे गतः प्रभुत्वम, हाँ इसमें सभी सही हैं, तो इसमें आप इसमें इंद्रवज्र छंद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिखरणी छंदसी यतिर्भवति। शिखरणी छंद में यति होती है, तो शिखरणी छंद में यति होती है रसई रुद्रैस छिन्ना यमन सब लागा शिखरणी, इस प्रकार इसका लक्षण है। तो रस और रुद्र इस पर यति होती है। रस माना जाता है छः अंक का बोधक और रुद्र माना जाता है ग्यारह अंक का बोधक, मतलब छः अंक छः वर्णों के बाद यति होगी, फिर उसके बाद ग्यारह वर्णों के बाद यति होगी, इस प्रकार इसमें यति होती है शिखरणी छंद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंशस्थ छंदसा स्वरूपमस्ति। वंशस्थ छंद का स्वरूप क्या है? तो जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ, जतौ तु वंशस्थ, जतौ मतलब जगण और तगण, और फिर उसके बाद जगण और रगण जिसमें हो उसमें वंशस्थ छंद होता है। तो पहले तो हम देखेंगे जगण, तो यहाँ पर जगण है, फिर उसके बाद तगण, तो तगण भी है, फिर इसके बाद जगण, जगण भी है, और उसके बाद ये रगण, राजभा, रगण भी है। तो यहाँ पर ये पहला वाला बिल्कुल राइट है, वंशस्थ छंद का लक्षण इसमें घटित हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगणस्य स्वरूपम अस्ति। मगण का स्वरूप है, तो मगण का स्वरूप क्या है? इसमें यमाता माता रा, मतलब तीनों गुरु जिसमें होते हैं वह मगण कहलाता है। तो इसमें तीनों गुरु हैं, तो यहाँ पर ये मगण का स्वरूप इसमें घटित हो रहा है, मगण। नेक्स्ट है दोस्तों, द्रुत विलंबित छंदो वर्तते। द्रुत विलंबितम छंदो वर्तते, द्रुत विलंबित छंद है, तो द्रुत विलंबित छंद होता है बारह वर्णों का। द्रुत विलंबित माह नभौ भरऊ, द्रुत विलंबित में हो गए छह वर्ण, इसके बाद माह में दो वर्ण तो आठ, नभौ भरऊ में चार वर्ण तो बारह वर्ण इसमें होते हैं, तो द्वादश वर्णात्मकम होता है द्रुत विलंबित छंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रवज्रा जातीयम छंदो विद्यते। इंद्रवज्रा की जाति का छंद कौन सा है? तो यहाँ पर उपजाति छंद इंद्रवज्रा की जाति का है। सॉरी दोस्तों, इंद्रवज्रा जातीयम छंदो विद्यते त्रिष्टुप। यहाँ पर त्रिष्टुप छंद इंद्रवज्रा की जाति का छंद है, त्रिष्टुप। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रतिपदम जतौ जरौ कस्मिन छंदसी भवति। तो जतौ और जरौ इस ये होते हैं वंशस्थ छंद में। जतौ तु वंशस्थ मुदीरी तम जरौ, तो यह वंशस्थ छंद का लक्षण, वंशस्थ छंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यमाता राजभा नसलगम इति कस्मिन शास्त्रे वर्तते। यह किस शास्त्र में लिखा हुआ है? तो यह लिखा हुआ है छंद शास्त्र में। छंद शास्त्र की यह सूत्र है यमाता राजभा नसलगम, और इसी सूत्र पर पूरे गण आधारित हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, त्वमेव माता च पिता त्वमेव इति उदाहरणमस्ति। तो यह उदाहरण है उपेंद्र वज्रा छंद का। उपेंद्र वज्रा छंद का उदाहरण है त्वमेव माता च पिता त्वमेव उपेंद्र वज्रा जतजास्ततो गौ, इस प्रकार इसकी लय है। नेक्स्ट है दोस्तों, अर्थो ही कन्या परकीय एव इति उदाहरणमस्ति। तो यह उदाहरण है इंद्रवज्रा छंद का, अर्थो ही कन्या परकीय एव, यह उदाहरण है इंद्रवज्रा छंद का, इंद्रवज्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बसंत तिलका छंदसा स्वरूपम अस्ति। बसंत तिलका छंद का स्वरूप क्या है? तो पहले तो हम इसका लक्षण देखेंगे। उक्ता वसंत तिलका तभ जा जगौगा, तो इसमें होते हैं बसंत तिलका छंद में तभ जा, तगण भगण जगण जगौगा, फिर जगण, उसके बाद दो गुरु। तो हम यहाँ पर मिलाएंगे बसंत तिलका तब जा, तब जा मतलब ता, ता मतलब बड़ा ताराज होना चाहिए, मतलब तगण में दो गुरु एक लघु होता है। तो यहाँ पर दूसरा ये सही है, तीनों ये राइट नहीं है क्योंकि इधर नगण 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 तीनों में आगे है, दूसरे में सिर्फ तगण आगे है, इसलिए ये वाला पूरा सही हो जाएगा। इसके बाद भी मिला सकते हैं हम, तब भा भानस ये भी सही है, जगऊ तब जा जा जगण, इसके बाद जगण और दो गुरु, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, शिकरणी छंदसो लक्षणम वर्तते, शिखरणी छंद का लक्षण है। तो हमने बता दिया है कि रसई रुद्रच्छिन्ना एमन सब लागा शिखरणी, यह शिखरणी इसमें लिखा हुआ है। सभी छंद के लक्षण में उस छंद का नाम जरूर होता है, तो यहाँ पर शिखरणी का नाम ये आ रहा है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन है, अनाघ्रातम पुष्पम किसलय मलूनम कररोहै अनाविद्धम रत्नम मधुनवमना स्वादित रसम अखंडम पुण्यानाम फलमिव च तद्रूपमनघम न जाने भोक्तारम कमह समुपस्थास्यति विधि। यह कहा गया है शकुंतला के लिए अभिज्ञान शाकुंतल में। तो यह जो है इसमें कौन सा छंद है? तो अनाघ्रातम पुष्पम किसलय मलूनम कररुहै रसैरुद्रैश्छिन्ना यमन सबलागा शिखरणी। तो शिखरणी छंद इसमें है, शिखरणी छंद का लक्षण इसमें घट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिखरणी छंदो वर्तते, शिखरणी छंद कैसा है? तो यह समवृत्त छंद है, क्योंकि इसमें सभी चारों चरण इसके समान होते हैं, इसीलिए समवृत्त छंद यह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खगावासोपेता सलिलमवगाढ़ो मुनिजनः प्रदीप्तोऽग्निर्भाति प्रविचरति धूमो मुनिवनम परिभ्रष्टो दूराद रविरपि च रंक्षिप्त किरणो रथम व्यावर्त्यासौ प्रविशति शनैरस्त शिखरम। अस्मिन् पद्येस्ति छंदः, इसमें इस पद में कौन सा छंद है? तो इसमें शिखरणी छंद है। खगावासोपेता सलिलमवगाढ़ो मुनिजना रसैरुद्रैश्छिन्ना यमन सबलागा शिखरणी, तो इसमें शिखरणी छंद है। तो दोस्तों इस प्रकार हमने आपके लिए 40 छंद शास्त्र में से वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को बताया। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे PM CLASSES 105 चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे फेसबुक पेज से भी दोस्तों आप जुड़ सकते हैं, जिससे हमारे सभी वीडियोस प्राप्त कर सकते हैं। हमारे फेसबुक पेज से जुड़ने के लिए आपके लिए ये लिंक जो हमने नीचे दी रखी है इस पर जाना होगा, जिससे हमारा फेसबुक पेज खुलेगा। पेज पर लाइक करें, लाइक करने के बाद आप उससे जुड़ जाएंगे और हमारे सभी वीडियोस उस पर अपलोड होते रहते हैं। दोस्तों हमारा फेसबुक ग्रुप भी है PM CLASSES 105 नाम से, तो हमारे उस ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।